हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? और फ्रेंड्स, आज मैं लेकर के आया हूं GST प्रैक्टिकल कोर्स का लेक्चर नंबर थ्री। फ्रेंड्स, अभी तक हमने दो लेक्चर्स में काफ़ी कुछ कवर कर लिया है। लास्ट लेक्चर में हमने कुछ प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स, कुछ प्रैक्टिकल इश्यूज को डिस्कस किया था, जैसे कि अगर GSTR 1 में कोई इनवॉइस मिस हो जाए और थ्री बी में है तो क्या करना है, थ्री बी में मिस, मिस हो जाए, GSTR 1 में है तो क्या करना है, दोनों में ही मिस हो जाए, तो हमने इसके सॉल्यूशंस पिछले लेक्चर में देख लिए थे। तो अगर आपके मन में कोई कंफ्यूजन है या आपने अगर पिछला लेक्चर नहीं देखा है तो अभी मैं आपसे कहूंगा लिंक डिस्क्रिप्शन में है, लेक्चर नंबर वन और लेक्चर नंबर टू जरूर देख लीजिए, आप वीडियो के बाद भी देख सकते हैं। अच्छा, जब हम सॉल्यूशन की बात कर रहे थे तो वहां पर हमने देखा था कि आप पेमेंट कर सकते हैं DRC-03 Form के थ्रू, और मैंने आपको बताया था बिल्कुल परेशान होने की जरूरत नहीं है, हम DRC-03 को इस कोर्स में समझने वाले हैं और आज वही लेक्चर है फ्रेंड्स। आज हम देखेंगे कि DRC-03 Form ये भैया किस बला का नाम है, ये क्या है। अभी तक तो हम लोग GSTR 3B से पेमेंट करते थे, DRC-03 जो है वो फॉर्म क्या है, कब हमको उसको यूज करना है, कैसे वहां पर पेमेंट होता है और क्या-क्या प्रॉब्लम्स आती हैं, उनका सॉल्यूशन क्या-क्या है, वो सारी चीजें आज इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। CA Mitra24 को सब्सक्राइब कीजिए क्योंकि इसी चैनल पर आपको मिलते हैं हर तरीके के वीडियोस। हमने GST कोर्स, Income Tax का कोर्स, रजिस्ट्रेशन कोर्स और अब हमारा चल रहा है Annual Return GSTR 9 का प्रैक्टिकल कोर्स, और आज हम देखने वाले हैं DRC-03। Friends देखिए, कुछ कॉज ऑफ पेमेंट होते हैं, मतलब कुछ रीजन होते हैं जिसकी वजह से आप DRC-09 file कर सकते हैं। देखिए, सबसे पहले तो वॉलंटरी, आप चाहें तो वॉलंटरी बेसिस पे फाइल कर सकते हैं। तो GST में हो चाहे कोई भी लॉ हो, जहां जहां पेमेंट की बात आती है वॉलंटरी आपको मिलेगा ही मिलेगा, तो आप वॉलंटरी काम कर सकते हैं चाहे कोई लॉ हो। उसी तरह GST में भी है। दूसरा, अगर आपको कोई सो कॉज नोटिस आता है तो उसके बाद भी आपको क्या फाइल करना पड़ेगा, अगर उसमें कोई डिमांड आती है तो आपको क्या फाइल करना पड़ेगा, DRC-03। Annual return हम लोग देख ही रहे हैं, मैंने आपसे कहा था कि Annual Return में जो भी लाइबिलिटी निकल के आएगी GST की, इंटरेस्ट की, लेट फीस, कुछ भी, वो आप कैसे पे करोगे, DRC-03। उसके अलावा अभी हम लोग देखेंगे रिकंसिलिएशन स्टेटमेंट जो कि होता है GSTR 9c। अगर उसकी वजह से कोई आ, लेट फीस आएगी या कुछ भी पे करना है तो वो भी हम पे कर सकते हैं DRC-03। ठीक है sir. GSTR 1 versus GSTR 3B, कभी भी ऐसा हो सकता है कि जैसा कि हमने डिस्कस भी किया था, अगर आपका GSTR 1 और 3B में मिसमैच आ रहा है तो और उसकी वजह से आपको कुछ पेमेंट करना है, GST GSTR 1 में इनवॉइस चढ़ चुका है, 3B में वो इनवॉइस आप दिखाना भूल गए, तो अब आपको डिफरेंस अमाउंट तो पे करना पड़ेगा, वो आप DRC 03 जो फॉर्म है उसके थ्रू पे कर सकते हैं। और सेम थिंग, अगर आपने जिस जितना GSTR 2B में ITC आ रहा था उससे ज़्यादा क्लेम कर लिया 3B में, तो इसका भी पेमेंट आप कर सकते हैं DRC 03 के थ्रू, ठीक है। उसके अलावा अगर कोई डिमांड, जब भी असेसिंग ऑफिसर आपको नोटिस भेजेगा सेक्शन 73 74 का, इंटरेस्ट आपसे मांगेगा, आपसे GST मांगेगा, लेट फीस मांगेगा, आपके ऊपर पेनाल्टी लगाएगा, तो वो एक नोटिस कह सकते हो, एक कम्युनिकेशन आपको भेजेगा, एक, एक इंटीमेशन भेजेगा, उसको बोलते हैं DRC 01A। तो अगर ऐसा कोई इंटीमेशन आता है तो उसका पेमेंट भी कैसे करेंगे, DRC 03। उसके बाद आपका कोई केस लग जाता है, कोई स्क्रूटनी होता है, वहां पर कोई डिमांड आती है, उसका पेमेंट कैसे होगा, DRC 03। उसके अलावा अदर्स है जो कहीं कवर नहीं होता है, वो कहां पर कवर होता है, अदर में। तो ये तो हमने देख लिया कि किन किन रीजन की वजह से हमें DRC 03 file करना होता है। अब चलते हैं सीधे पोर्टल के ऊपर। तो ये पोर्टल हमारा ओपन है, हमें क्या करना है सर? सर हमें जाना है services, user service, my application, services, user service, my application, click करेंगे सर। एप्लीकेशन टाइप में यहां पर देखिए ऑप्शन आ रहा है intimation of voluntary payment DRC 03, इसके ऊपर करेंगे क्लिक। ये चूज करने की कोई नीड नहीं है, सीधे चलते हैं न्यू एप्लीकेशन के ऊपर और ये हमारा DRC 03 का फॉर्म ओपन हो गया है। बहुत इजी प्रोसेस है। अभी हमने देखा था ना कौन कौन से रीजन की वजह से हमें DRC 03 file करना होता है, वो सारे कॉज ऑफ पेमेंट यहाँ पर आ रहे हैं। तो आपको वॉलंटरी करना है, शो कॉज नोटिस आ गया, Annual Return में डिमांड आ गई, रिकंसिलिएशन स्टेटमेंट, लाइबिलिटी मिसमैच हो गई, आईटीसी का मिसमैच हो रहा है। इसलिए मैं कह रहा हूं कि GSTR 2B और 3B का रिकंसिलिएशन ये आपको करना मैंडेटरी है और 99% केस में ये मिसमैच होता ही है। इसीलिए जो रिकंसिलिएशन की utility है वो मैंने आप लोगों को दे रखी है, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, अगर आप चाहो तो डाउनलोड कर सकते हो। उसके अलावा कोई आपको आपके पास इंटीमेशन आया है डिमांड को पे करने का, स्क्रूटनी अदर्स, ठीक है। अभी हम लोग Annual Return सीख रहे हैं, मैं मान के चल रहा हूं कि हम लोग Annual Return की वजह से डीआरसी फाइल कर रहे हैं, तो मैं Annual Return को कर लेता हूं चूज। अब यहां पर सेक्शन आ रहा है 73(5), ठीक है। कौन सा फाइनेंशियल ईयर है सर, 21-22, ठीक है। अब ये हमसे पूछ रहा है ओवरऑल Tax पीरियड, तो पूरे मतलब होता है ना कि जैसे मान लीजिए फर्स्ट क्वार्टर का हो गया, सेकंड क्वार्टर का हो गया, तो वो तो हो गया एक स्पेसिफिक क्वार्टर। ओवरऑल पीरियड कौन सा है, मतलब पूरा साल, तो हमें यहाँ पे क्या देना होगा, अप्रैल 21 से मार्च 2022। ये तो हो गया ओवरऑल पीरियड। अब अगर आपको इस पूरे ईयर में से किसी एक पर्टिकुलर क्वार्टर का पे करना है तो वो आप कर सकते हो सेलेक्ट। हम कर रहे हैं Annual Return का, तो हम यहाँ पे क्या करेंगे चूज, अप्रैल 21 से मार्च 22। ठीक है सर। अब देखिए, अगर आपके ऊपर पेनाल्टी आ रही है दोनों एक्ट की, SGST की, CGST की, अगर इंटर स्टेट से रिलेटेड है तो, तो अब आपको दोनों अलग अलग लिखने हैं। ऐसा नहीं है कि 50,000 आपने इकट्ठा पेमेंट कर दिया, नहीं, CGST अलग, उसके बाद यहाँ पर आ जाइए। जैसे आप CGST करोगे तो वो समझ जाएगा कि ये लोकल मतलब सेल हो रही है, मतलब इंटर स्टेट है, तो यहाँ पे आपको सिलेक्ट स्टेट सेलेक्ट करने का ऑप्शन यहाँ पर नहीं आएगा क्योंकि इंट्रा स्टेट है। Tax सपोज 25,000 है सर, इंटरेस्ट आ रहा है इसे यहाँ पर 1500 का। उसके अलावा अगर आपकी पेनाल्टी है या फीस है या अदर कुछ है तो आप वो भी यहाँ पर दे सकते हो। ये हो गया CGST। ऐड करेंगे सर, हमें पता है जितना होगा हमारा CGST उतना ही होगा, 99% केस में उतना ही होगा SGST। तो यहाँ से कर लेंगे SGST select. ठीक है सर, सेम अमाउंट और 1500 हो गया सर, हो गया। अब मानते हैं कुछ इंटर स्टेट से भी रिलेटेड है, वो भी देख लेते हैं कैसे फिल करना है। ऐड पे जाएंगे सर, सेम अप्रैल 2021 मार्च 2022 कर लेंगे IGST। अब देखिए, हो सकता है ओवरऑल लाइबिलिटी आ रही हो IGST की, मान लीजिए 1 लाख, लेकिन अब आपने वहां पर 2-3 अलग अलग तरीके की सेल कर रखी है, एक दिल्ली, एक महाराष्ट्र, एक पंजाब। तो आपको हर स्टेट का एक्सेल पे कैलकुलेशन करना पड़ेगा। आपके पास डिटेल होनी चाहिए कि किस स्टेट को कितनी सेल गई हुई है, जो मैं पेमेंट करने जा रहा हूं आई IGST का, वो किन किन स्टेट से रिलेटेड है, क्योंकि यहां पर हर स्टेट का अलग अलग जाएगा Tax. ऐसा क्यों सर? भाई इनका पैसा, ये जो स्टेट गवर्नमेंट होता है इनके पास भी जाता है। तो अगर आपने यहाँ पर गलत गलत स्टेट कर लिया सेलेक्ट, तो आप एक सरकार के रेवेन्यू के लॉस का कारण बन जाएंगे। ठीक है, आपने पैसा था हरियाणा गवर्नमेंट का, आपने पे कर दिया कर्नाटका को, है ना, तो किसी और का पैसा किसी और के अकाउंट में चला जाएगा, ऐसे समझ लीजिए। तो हमेशा क्या करना है अपने को, हर स्टेट का अलग अलग चूज करना पड़ेगा। मान लीजिए ये 15,000 है और यहाँ पर इंटरेस्ट आ रहा है 1200, ठीक है। उसी तरह का कोई और है तो हम लोग यहाँ पर उसको भी कर लेंगे। समझ में आ गया? आगे चलें, ऐड करते जाएंगे जितनी भी हैं। अगर मान लीजिए 6 स्टेट हैं तो 6 बार करना पड़ेगा आपको अलग अलग सिलेक्ट। ठीक है सर। अब नीचे ऑप्शन आ रहा है प्रोसीड टू पे।
अब यहाँ पे देखते हैं सर कि हम DRC-03 में पेमेंट कैसे करेंगे। क्या हर बार हमें अपने आउट ऑफ पॉकेट मतलब कैश में जमा करना है, या अगर हमारे पास आईटीसी है तो क्या हम पे कर सकते हैं आईटीसी से? ये सबसे बड़ा क्वेश्चन होता है। तो देखिए क्या ऑप्शन आ रहा है। पहले तो यहाँ पर लाइबिलिटी आ गई जो हमने डिक्लेयर करी थी, वो लाइबिलिटी यहाँ पर आ गई, ठीक है सर। नीचे कह रहा है कि कैश लेजर में आपका कितना पैसा पड़ा हुआ है वो आप कर सकते हैं यहाँ पर पे थ्रू कैश, यानी कि अगर कैश लेजर में पैसा पड़ा है तो आप उसको DRC-03 को पे करने में यूज कर सकते हैं। बहुत बढ़िया सर। आईटीसी अगर पड़ा हुआ है तो आइए देख लेते हैं। ओहो, ये तो बहुत अच्छी गुड न्यूज़ है। अगर आपके पास आईटीसी भी है, अगर आपके पास आईटीसी भी है तो उसका भी आप यूज कर सकते हो DRC-03 के पेमेंट में। सर मजा आ गया। लेकिन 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 हमने GST Practitioner Course में ये पढ़ा हुआ है कि हम आईटीसी का यूज कहाँ कहाँ कर सकते हैं, सिर्फ GST के पेमेंट में। जो हमारे चैनल के पुराने सब्सक्राइबर्स हैं, जो मेरे पुराने स्टूडेंट्स हैं, उनको पता होगा हमने GST के कोर्स में यह पढ़ा हुआ है कि आईटीसी अगर आपके पास है तो आप उससे सिर्फ GST का पेमेंट कर सकते हो, लेट फीस का नहीं कर सकते, डिमांड का नहीं कर सकते, पेनाल्टी का नहीं कर सकते, इंटरेस्ट का नहीं कर सकते। तो आपको ध्यान देना है कि अगर आप पे कर रहे हो तो सिर्फ और सिर्फ GST का अमाउंट ही आप यूटिलाइज कर सकते हो जब आप आईटीसी यूटिलाइज कर रहे हो। और ये तो हो गई पहली बात। दूसरी बात, मान लीजिए आप DRC-03 file कर रहे हो अप्रैल मई जून का, और यहाँ जो ये आईटीसी का बैलेंस आ रहा है ना सर, ये एज ऑन टुडे आ रहा है। ये भी देखने वाली बात है, ये जो बैलेंस आ रहा है ना, ये करंट बैलेंस आ रहा है सर, और आप सपोज पेमेंट कर रहे हो अप्रैल मई जून का। अब आपके पास डिटेल होनी चाहिए कि इस आईटीसी में से कितना आईटीसी है जो अप्रैल मई और जून तक था। ये ये मत कर लेना कि पूरा उठा के यूटिलाइज कर लिया, नोटिस आ जाएगा सर। हाँ, हो सकता है यहां पर पेमेंट हो जाए, सक्सेसफुल पेमेंट का आपके पास मैसेज भी आ जाए, आगे चल करके आपके पास नोटिस आ सकता है। तो जिस भी क्वार्टर या मंथ का ये पेमेंट हो रहा है, आपको ये देखना पड़ेगा उस मंथ का कितना आईटीसी है जो यहां पर बचा हुआ है, उसको ही यूटिलाइज करिए और सिर्फ GST के पेमेंट में यूटिलाइज करिए, इंटरेस्ट, लेट फीस, पेनाल्टी में यूटिलाइज मत करिए। तो ये हो गया DRC-03 Form. कोई रीजन देना है तो आप दे सकते हो, कोई अटैचमेंट पीडीएफ वगैरह लगाना चाहे तो आप लगा सकते हो। उसके बाद नीचे आ जाइए, टिक करिए।
ठीक है। और यहाँ पर करने के बाद आप फाइल भी जा सकते हो, यहाँ से चालान भी बना सकते हो, ठीक है। तो क्रिएट चालान पे जाएंगे तो वो चालान बना देगा। पेमेंट करने के बाद आप फाइल कर दीजिए, आपका DRC-03 file हो जाएगा। बहुत इजी प्रोसेस है। जो जो इसमें प्रैक्टिकल इम्प्लीकेशन आ सकते थे वो सब हमने कवर कर लिए हैं। जहाँ जहाँ गलती हो सकती थी वो भी मैंने आपको बता दिया। तो आज के इस लेक्चर में हमने सीखा है DRC-03। Lecture कैसा लगा कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताइए। वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं अगले वीडियो में।